Hello everyone, welcome to your own YouTube channel the Mathemagician Show. Friends, I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम लोग MANUU Polytechnic Diploma in Engineering Admission 2022 से रिलेटेड बहुत सारा इन्फॉर्मेशन जानने वाले हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि MANUU Polytechnic Diploma in Engineering में टोटल कितनी सीटें हैं, अनरिजर्व सीट्स कितने हैं, रिजर्व सीट्स कितने हैं, सेंटर वाइज कितनी सीटें हैं, ब्रांच वाइज कितनी सीटें हैं, कितने बच्चे एग्ज़ाम में अपीयर हुए, कितने एबसेंट रहे, कितने बच्चों ने अलग-अलग सेंटर पे एग्ज़ाम दिया, कितने बच्चों ने अलग-अलग स्टेट में एग्ज़ाम दिया, फर्स्ट लिस्ट में कितने बच्चों का नाम आएगा और दरभंगा में आसानी से एडमिशन हो जाए उसका जो लास्ट रैंक है वो क्या होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें ताकि आपको MANUU Admission 2022 से रिलेटेड सारा इन्फॉर्मेशन टाइम टू टाइम मिलता रहे। Polytechnic Diploma in Engineering में टोटल सीट्स है 1170, जिसमें अनरिजर्व्ड का है 469, EWS 118, OBC 317, SC 177 और ST 89 सीट्स है। सेंटर वाइज सीटों की बात करें तो हैदराबाद में 300, बेंगलुरु में 180, दरभंगा में 180, कड़प्पा में 255 और कटक में 255 सीट्स हैं। हैदराबाद में 300 सीटों में अनरिजर्व्ड है 120, EWS 30, OBC 82, SC 45 और ST 23 सीट्स हैं। बेंगलुरु में 180 सीट में अनरिजर्व्ड का 72 सीट है, EWS 18, OBC 49, SC 27 और ST 14 सीट्स हैं। दरभंगा में 180 सीट है, उसमें से अनरिजर्व का 72, EWS का 18, OBC का 49, SC का 27 और ST का 14 सीट है। कटप्पा में टोटल 255 सीट्स है, जिसमें से अनरिजर्व का 102, EWS 26, OBC 69, SC 39 और ST का 19 सीट है। कटक में भी 255 सीट है, जिसमें से अनरिजर्व 102, EWS 26, OBC 69, SC 39 और ST 19 सीट्स हैं। ब्रांच वाइज सीटों की बात करें तो सिविल इंजीनियरिंग में 345 सीट है, कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग में 195 सीट है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में 195 सीट्स है, डिप्लोमा इन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में 75 सीट है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग में 120 सीट है, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में 120 सीट है, डिप्लोमा इन अपैरल टेक्नोलॉजी में 60 सीट है और डिप्लोमा इन ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग में 60 सीट है। सिविल इंजीनियरिंग में टोटल 345 सीट्स हैं, जिसमें से अनरिजर्व्ड है 138 और EWS का 35, OBC का 94, SC का 52 और ST का 26 सीट्स है। कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग में टोटल 195 सीट्स हैं, जिसमें से अनरिजर्व 78, EWS 20, OBC 53, S C twenty nine और एस टी फिफ्टीन सीट्स हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में 195 सीट हैं, जिसमें अनरिजर्व का 78, E W S twenty, E O B C fifty three, S C twenty nine और एस टी के 15 सीट्स हैं। डिप्लोमा इन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में टोटल 75 सीट है, जिसमें अनरिजर्व है 30 सीट्स, ई डब्ल्यू एस का 8, ओ बी सी 20, एस सी 11 और एस टी का 6 सीट रिजर्व है। मैकेनिकल इंजीनियरिंग में टोटल 120 सीट्स हैं, जिसमें अनरिजर्व है 48, ई डब्ल्यू एस का 12 है, ओ बी सी 33, एस सी 18 और एस टी का 9 सीट रिजर्व है। इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में टोटल 120 सीट्स हैं, जिसमें अनरिजर्व सीट है 48, E W S 12, O B C 33, S C 18 और एस टी का 9 सीट रिजर्व है। डिप्लोमा इन अपैरल टेक्नोलॉजी में टोटल 60 सीट्स हैं, जिसमें अनरिजर्व सीट है 24, ई डब्ल्यू एस का 6, ओ बी सी का 16, एस सी का 9 और एस टी का 5 सीट रिजर्व है। ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग में भी 60 सीट्स हैं, जिसमें अनरिजर्व सीट है 24, ई डब्ल्यू एस का 6, ओ बी सी 16, एस सी 9 और एस टी का 5 सीट रिजर्व है। Polytechnic diploma in engineering entrance exam में टोटल 1204 बच्चे अपीयर हुए थे और 143 बच्चे एबसेंट रहे हैं। टोटल सीट्स है 1170 और बच्चे अपीयर हुए एग्ज़ाम में 1204। इसका मतलब है कि 97% बच्चों का एडमिशन हो जाएगा। लेकिन बहुत सारे बच्चों को अच्छा रैंक ना आने की वजह से डिज़ायर्ड कैंपस नहीं मिल पाएगा और डिज़ायर्ड ब्रांच नहीं मिल पाएगा। तो जिनका अच्छा रैंक आया होगा उनको ब्रांच भी वही मिल जाएगा जो वो लेना चाहते हैं और उनको कैंपस भी वही मिलेगा जो वो लेना चाहते हैं। अब हम लोग जान लेते हैं कि नंबर ऑफ़ स्टूडेंट्स कितने अपीयर हुए अलग-अलग ईटी सेंटर्स पे। तो लखनऊ में 7 बच्चे एग्ज़ाम दिए हैं, संभल में 3, वाराणसी में 10, तो टोटल यूपी में 20 बच्चों ने एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया है। दरभंगा में 639 बच्चों ने एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया, किशनगंज में 37, पटना में 345, सिवान में 11, तो टोटल बिहार में 1032 बच्चों ने एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया है। रांची में सिर्फ एक बच्चे ने एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया है, तो इसीलिए टोटल झारखंड में एक ही बच्चा एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया है। कड़प्पा में 62 बच्चों ने एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया है, तो इस तरह आंध्र प्रदेश में 62 बच्चों ने एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया। हैदराबाद में 25 बच्चों ने एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया है, तो इस तरह से तेलंगाना में 25 बच्चों ने एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया। दिल्ली में 25 बच्चों ने एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया है, तो इसका मतलब है कि दिल्ली यूटी में 25 बच्चों ने टोटल एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया है। कटक में 8 बच्चों ने एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया है, तो टोटल मिला के उड़ीसा में 8 बच्चों ने एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया। बेंगलुरु में 24 बच्चों ने एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया है, तो टोटल कर्नाटक में 24 बच्चों ने ही एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया है। औरंगाबाद में एक बच्चे ने एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया है, तो टोटल महाराष्ट्र में इस तरह से एक बच्चे ने एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया है। आसनसोल में छः बच्चे ने एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया है। तो इस तरह से वेस्ट बंगाल में टोटल छः बच्चों ने एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया है। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि टोटल सिलेक्शन कितना होगा फर्स्ट प्रोविजनल लिस्ट में। तो फर्स्ट प्रोविजनल लिस्ट में टोटल 995 बच्चों का सिलेक्शन हो सकता है। इससे कुछ ज़्यादा भी हो सकता है और दो चार दस कम भी हो सकता है। अब दरभंगा में आपका Admission Confirm हो जाए और डिज़ायर्ड ब्रांच मिल जाए, इसके लिए आपका रैंक 289 या उससे कम होना चाहिए। जिस बच्चे का रैंक 289 या उससे कम है तो उसका Admission Confirm दरभंगा में हो जाएगा और उसको डिज़ायर्ड ब्रांच मिल जाएगा। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक करके वीडियो को शेयर कर दें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। Thanks for watching.